Circular motion with constant speed. अब देखो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर्कुलर मोशन और shm जब हम पढ़ते हैं, एक्चुअली हम सर्कल का हेल्प लेते हैं shm को समझने के लिए। अगर एक particle है कांस्टेंट स्पीड से इस सर्कल पे चल रहा है, समझना कांस्टेंट स्पीड से इस सर्कल पे दौड़ रहा है, तो उस particle का मोशन तो सिम तो वो तो सर्कुलर मोशन है यार, वो तो यूनिफॉर्म circular motion है, यू सी एम है, यूनिफॉर्म circular motion अगर कांस्टेंट स्पीड से दौड़ रहा है। लेकिन अगर इस particle से मैं x और y axis पे, x या y axis पे कहीं भी रहे परपेंडिकुलर डाल दूं, तो वो जो परपेंडिकुलर होता है वो सिंपल harmonic मोशन करता है। अभी particle यहाँ तो y axis पे परपेंडिकुलर यहाँ आया P point पे, particle आगे बढ़ा तो परपेंडिकुलर यहाँ आया, particle आगे बढ़ा तो परपेंडिकुलर यहाँ आया, इधर आया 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 तो परपेंडिकुलर यहाँ, इधर आया तो परपेंडिकुलर। मतलब अगर आप ध्यान से देखोगे तो परपेंडिकुलर जब यहाँ से particle स्टार्ट किया था तो परपेंडिकुलर ऊपर गया वाई एक्सिस पे, फिर नीचे आया जब particle यहाँ आया, फिर इधर आया तो परपेंडिकुलर इधर आया, फिर तो जो परपेंडिकुलर है प्रोजेक्शन है वो सिंपल harmonic मोशन परफॉर्म करता है और particle circular motion perform कर रहा है। तो जो जो सर्कुलर मोशन है वो एक periodic motion है, एक periodic motion है, बट सिंपल harmonic मोशन नहीं है। हमेशा याद रखना हर एक periodic motion simple harmonic motion नहीं होता है, और हर हार्मोन हर जो सिंपल harmonic मोशन है वो periodic होगा ही होगा। A particle executes